किसी के दर्द की बैंडेज मत बनो, क्योंकि जब घाव भर जाएगा तो कूड़ेदान में फेंक दिए जाओगे। दोस्तों, कुछ लोग होते हैं जो दया दिखाते हैं, दूसरे लोगों पर उपकार करते हैं, लेकिन ज़्यादा उपकार करना और ज़्यादा अपने घर के अंदर तक किसी इंसान को घुसाना यह खतरनाक भी साबित हो सकता है। आज की इस घटना से आपको पता चलेगा, यहाँ पर एक टीचर ने अच्छा काम किया था शिष्य के साथ, लेकिन शिष्य ने उसकी ही वाट लगा दी। दोस्तों, गुरु ने एक थप्पड़ मार दिया अपने छात्र को और छात्र ने उसके सारे परिवार के चार लोगों को जिंदा मौत के हवाले कर दिया, यानी कि कत्ल कर दिया उन लोगों का। आखिर क्या हुआ था, पूरी घटना यहाँ पर जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Brain Demand चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना उत्तर प्रदेश के shamli की है। उत्तर प्रदेश के shamli में जिला कोर्ट के अंदर 22 मई 2024 को सुबह सुबह कोर्ट में सुनवाई चल रही है और यहाँ पर एक हिमांशु सैनी नाम के शख्स को फांसी की सज़ा सुनाई गई है। और यह बात सुनकर के कोर्ट में जितने भी लोग हैं सब तालियां बजाते हैं और सबका खुशी का ठिकाना नहीं रहता है। दोस्तों, मामला क्या था और जो हिमांशु होता है वह अच्छा सज धज कर आया था, नए कपड़े पहन कर आया था कोर्ट में, उसको कोई भी गम नहीं था। दरअसल एक परिवार रहता है जिसका मुखिया होता है अजय पाठक, जो कि गायक है। उसकी पत्नी उसके साथ रहती है और उसकी एक बेटी है, एक बेटा है दस साल का। दोस्तों, यहाँ पर जो यह जिसको फांसी होने वाली है वाली है, यह भी इसी परिवार के साथ मिलकर रहता है, यहाँ पर गाना वगैरह सीखता है। इसी ने इस पूरे परिवार का कत्ल किया है। दरअसल 2019 में दिसंबर को पंजाबी कॉलोनी में अजय पाठक जो भजन गायक हैं, उनके परिवार से सुबह सुबह कोई भी बाहर नहीं निकलता है। अब कॉलोनी के लोग देखते हैं कि भाई आखिर अब घर से बाहर क्यों नहीं निकले हैं। दरवाजे पर जाकर देखते हैं तो एक हल्का सा ताला लगा हुआ था। पड़ोस के सोचते हैं कि ये जब भी कहीं जाते हैं तो हमें बताकर जाते हैं, आज ये पूरा परिवार कहाँ चला गया। तो खिड़कियों से जब झांक कर देखते हैं तो घर के अंदर पूरे परिवार की लाशें बिछी हुई थी और सीढ़ियाँ भी खून से लथपथ सनी हुई थी। अब दोस्तों, यह देख करके लोग घबरा जाते हैं और पुलिस को बुलाते हैं। पुलिस आती है, दरवाज़ा तोड़ती है। दरवाज़ा खोलने के बाद देखती है कि पत्नी, अजय पाठक की पत्नी पड़ी हुई है लह, लहूलुहान खून से। उसकी बेटी है, वह भी वहाँ पर मृत पड़ी है। अजय पाठक खुद भी मृत पड़ा हुआ है। ये तीन लोग वहाँ पर मृत पड़े हुए थे। तो पड़ोसी बताते हैं कि साहब इनका एक बेटा भी था, भागवत, दस साल का है, वह गायब है। तो पुलिस यही अंदाज़ा लगाती है कि बेटे को वह कातिल गायब कर ले गया है, यानी कि उसको किडनैप कर कर ले गया है। पुलिस सारी लाशों को उठाती है, पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। पता लगाने में जुटती है, लेकिन यहाँ पर कोई क्लू नहीं मिलता है, क्योंकि सीसीटीवी कैमरों को खंगाला जाता है तो उनको पहले ही वह तोड़ चुका था, क्योंकि उसको पता था कि इससे सबूत मिल सकता है। अब दोस्तों, यहाँ पर कातिल उस बेटे को क्यों ले गया था, यह भी सवाल उठता है पुलिस के सामने, लेकिन पुलिस अपनी छानबीन कर रही थी। तभी चार दिन गुजर जाते हैं। चार दिन गुजरने के बाद हरियाणा के करनाल के टोल प्लाजा के पास एक कच्चा रास्ता होता है, उसमें एक गाड़ी में आग लग रही थी, यानी गाड़ी जल रही थी और वहाँ पर एक आदमी खड़ा हुआ था। तभी पुलिस वहीं पर थी टोल प्लाजा पर, तुरंत वहाँ पर जाकर देखती है कि आखिर मामला क्या है, उस आदमी को पकड़ लेती है, क्योंकि उस गाड़ी के अंदर एक लाश, बच्चे की लाश पड़ी हुई थी, वह जल रही थी। तो उस आदमी को पकड़ लिया जाता है और सख्ती से पूछताछ की जाती है। तो यहाँ पर राज खुलता है। वह बताता है कि साहब गलती तो मुझसे हो गई, जो मैं भाग नहीं पाया गाड़ी को आग लगा करके, भाग जाता तो तुम मेरा क्या उखाड़ लेते। लेकिन पुलिस वाले उससे अच्छी तरह से खातिरदारी करते हैं और अच्छी तरह से उससे पूछताछ करते हैं। तो यहाँ पर राज खुलता है। तो यहाँ पर हिमांशु कहता है कि उसको भजन सीखने थे, तो अजय पाठक जो सिंगर है, जो भजन गायक है, वह उसके घर जा, जाता है और कहता है कि मुझे अपना चेला बना लो, मुझे भजन सीखने हैं। तो जो विजय पाठक होता है वह उसको अपने घर पर रख लेता है और हिमांशु को भजन सिखाने लगता है। अब क्या होता है, अजय पाठक को अपने किसी फंक्शन के लिए कुछ पैसों की ज़रूरत थी, तो हिमांशु लोन लेता है और लोन से साठ हज़ार रुपये अपने गुरु को दे देता है, अजय पाठक को। अब यहाँ पर लोन लिए थे वह पैसे, अब उनकी किस्त भी आने लगती है। किस्त जैसी नज़दीक आती है तो जो हिमांशु होता है वह अजय पाठक से कहता है कि गुरुजी मेरे लोन की किस्त आ रही है, मुझे पैसे दे दो। लेकिन भरे लोगों के बीच में ही जो अजय पाठक होता है वह बैठा होता है और खड़ा होकर के अपने शिष्य हिमांशु को थप्पड़ मार देता है कि तुझे पैसे पैसे लग रहे हैं, दे दूंगा तेरे पैसे। यह बात हिमांशु के दिल पर छप जाती है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, हिमांशु अभी भी उस घर में रह रहा होता है। धीरे धीरे कुछ समय गुजरता है तो अब हिमांशु के घर पर जो लोन वाले होते हैं, किस्त मांगने वाले, वह आने लगते हैं। हिमांशु बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। हिमांशु के माँ बाप उसके पास फ़ोन करते तो उन्हें क्या आफत रचा ली है, लोग यहाँ पर पैसा मांगने आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, तीस दिसंबर 2019 की रात को हिमांशु पूरी प्लानिंग कर चुका था कि भाई इसने पैसे नहीं दिए और थप्पड़ भी मारा है, अब मैं इसको मार कर ही दम लूँगा। वह कहता है कि मैं आज यहीं पर सोऊंगा, तो वहीं पर सो रहा था और उसका जो गुरु है वह उसको गाने सुना रहा था, भजन। रात हो जाती, सारे लोग सो जाते हैं। रात को वह खड़ा होता है और खड़ा होकर के पूरे परिवार को चाकू से मौत के घाट उतार देता है। पहले वह विजय पाठक को उतारता है मौत के घाट, फिर उसकी पत्नी को, फिर उसकी बेटी को और फिर दस साल के भगवत नाम के लड़के को, जो उनका बेटा था। मौत के घाट उतारने के बाद वह बेटे को की लाश को ले जाता है ठिकाने लगाने के लिए। उसको वह ले जाता है गाड़ी में डाल करके, गाड़ी का इंतजाम पहले से किया हुआ था। और दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, उसको वह ठिकाने नहीं लगा पाता है, तो वह सोचता है कि क्यों ना गाड़ी में ही आग लगा दी जाए। तो वह गाड़ी में आग लगाता है, लेकिन वहाँ पर वह पकड़ा जाता है।
और 22 मई 2024 को हिमांशु सैनी को फांसी की सज़ा सुनाई गई थी दोस्तों। इसलिए वह कोर्ट में बैठे हुए लोग तालियां बजा रहे थे और जज साहब का सम्मान कर रहे थे। तभी मैंने कहा था दोस्तों शुरुआत में, किसी के दर्द की बैंडेज मत बनो, क्योंकि जब उसका घाव भर जाएगा तो तुम कूड़ेदान में फेंक दिए जाओगे। ज़्यादा ही किसी से तालमेल रखना भी खतरनाक साबित हो सकता है। किसी की तरफ ज़्यादा सोचना इतना है, ठीक है, भलाई करो, मदद करो, लेकिन ज़्यादा अगर किसी को अपना बनाओगे तो वो कभी ना कभी कांटा बनकर चुभेगा ही, और यह सत्य है। एक दूरी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। दूरी रखें हर चीज़ में, हर रिश्ते में, और दूरी रहेगी तो दूसरा इंसान हमारी अंदर की बातों को नहीं जान पाएगा और वह हमारे ऊपर प्रहार नहीं कर सकता है। अगर हर चीज़ हम अगर हम अपनी हर चीज़ उसको बताते हैं किसी दोस्त को या किसी नज़दीक वाले लोग लोगों को, तो हमारे ऊपर कभी भी वार कर सकता है, क्योंकि अपने राज किसी के सामने खोलने नहीं चाहिए दोस्तों, वरना समझो अपनी जान दूसरे की मुट्ठी में चली जाती है, वो कभी भी कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ पर आप इस घटना के बारे में जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।